जापान के टोक्यो में क्याइड शिकर्स मेलेंड जारी है और समेलेंड में भारत के परधान मंत्री नरेंदर मौधी मौधि मौधी है विदेश मंतरी S.J. शंकर भी सम्मेलन में शामिल होने के लिए पहुँशें अमेरिका के राजपती जो बाइडन भी इस कारकम में शामिल हुए है Quad Leaders Summit में परधान मंतरी नरेंद मोदी ने औस्टेलिया के पीम एंथनी अल्दनीज को भी बढ़ाई दिये है और ये भी कहा है कि टोक्यो में दोस्तों के बीच होना मेरा सो भाग है Quad Leaders Summit में जो बाइडन ने ये कहा कि रूस यूक्रेन युड़ एक बड़ा मानविय संकट है यूक्रेन युड़ के लिए रूस दोशी है और स्कूलों को भी निशाना बना गया है चुनाव की तैयारियों में जुटी है कॉंग्रेस पार्टी सोनिया गांधी ने अब टास्क फोर्स का भी गठन कर दिया है Political Affairs Committee भी बनाई गई है और पीएसी में राहूल गांधी और साथी मलिका अरजुन घड़गे शामिल है गुलाम नभी आज़ाद और अंबिका सोने भी शामिल किये गए है केसी वेणो गोपाल और साथी जितेंदर सिंग का भी नाम पी एसे में शामिल है ग्यान बापी मामले में आज फिर से सुनवाई होने जा रही है ये भी आपको जानकारी हम देना चाहते हैं कि इस पूरे मामले में वानसी जिला कोट में सुनवाई होने जा रही है कल कोट ने मामले में फैसला सुरक्षित रख लिया था यूबि में आज से राजी सभा की ग्यारा सीटों के लिए नामंकन दाकिल होने जा रहा है एक तिस मईड तक ये नामंकन दाकिल किया जा सकता है एक जुन को नामंकन पत्र की जाच भी होगी और तीन जुन तक बापस ली जा सकते है नाम दस जुन को सुभए नो बजे से शाम चार बजे तक बोटिंग होगी युपी विदान सबा के बजट सत्र का दूसरा दिन आज भी स्रजन के हंगावेदार रहने की पूरे आसार है राजजिपाल के अभी भाष्टन पर चर्चा और धन्यवाज प्रिस्टा और भरभी चर्चा स्रजन के पटल पर अध्यादेश भी रखे राएंगे दिल्ली वास्यों को सोगात मुख्यमंत्री के जीडिवाल देंगे और डिट्सों इलेक्ट्रिक बसों को हरी जंडी फिलाल दिखाव भी दी गई है तीन दिनों तक मुप्त यात्रा भी लोकर पाएंगे राजधानी में कुछ हट तक पॉलिशन भी कम हो सकता है दिल्ली मिशन की अब शिर्वात हो चुकी है दिल्ली के सोला हजार पार्कों का भी सौंद्रेकरण की अज़ाइगा दिल्ली के प्रैनुन वंत्री गवबार राई ने इस बात की जानकारी खुड दीर है कर्राल में मारिशी कश्यप जुंति का कारिकर मुख्यमुत्री मनावुराल लाल ने इस कारिकर में श्विर्कत की है मारिशी कश्यप जंति मनाई जा रही है रोतक से सांसर्थ अरविन श्यर्मा को बीडेपी के प्रदेश अध्यक्ष ओपे धनकर ने सला दिया उन्होंने कहा कि बहुत अतरिक्त बात करनी नहीं चाहिए पार्टी में बात कहने के बहुत से प्लेट्पॉम से अपनी बात बहाँ पर कह सकते हैं मुख्य मंतरी पुश्कर सिंग धामी की शहीद कर्तार सिंग सराभा को उन्होंने शर्षत नमन किया मुख्य मंतरी पुश्कर सिंग धामी ने एकट्वीट भी किया और कहा कि आपका जीवन हमें सदे राष्ट सेवा के लिए प्रेजिद करता रहेगा चुबिस मई को हिमाचुल केबिनेट की बैठक होने जा रही है मुख्य मंतरी जयराम ठाकोर बैठक की अठिक्ष्टा करेंगे बैठक में तमाम केबिनेट मंतरी मौजूद रहेंगे सुबह सारे दस बजे राज्य सची वाले में बैठक होगी केबिनेट बैठक के लिए कई एहम पैसले लिए जा सकते हैं और धानमंत्री नरेंद्र मोरी का हिमाचल का दोरा है शिमला नागरिक सभा में रैली स्थल पर अब आपत्ती जताई गई है सभा के संयोजक और पूर मेर संजेट चोहान ने अपनी मांग उठाई है रिज़ के स्थान पर अनाडेल में रैली करने की मांगी गई है शिमला में कॉंग्रिस की प्रदीश यद्धेक्ष प्रटीबा सिंग ने किंड सरकार पर निशाना साधा पेट्रोल टीजल के डामों को कम करना उन्होंने 24 संट करा दिया शिमला में कई जगों पर हलकी बारिश का डौर लगता जारी है अब आपको बता रहे कि शिमला में भी कई शेत्रों में बरसा से तापान में गिरावट दर्ज की गई है मौसमे भागने अब येलो नट जारी किया है शिमला समेथ टर्देश के कई जिलों में अलठे बरसात का और अगले दो से तीन घंटे तक बारिश का दौर यूँ ही जारी रह सकता है धमशाला में मौसम का मिजास बदल गया तेज हवाओं के साथ बारिश यहां भी होई अबी भी आसमान में बादल चाय हुए है टापान में गिरावट दर्ज की गए और वहीं मंडी में भारी बरसात के चलते पाड़ी दरग गई चंडिगण मनाली नैशनल हाईवे भी बादित हो गया और पाड़ी से मलबा आने से यहां पर रास्ता भी बंद हो गया लोगों को काफी परिश्वानियों का सामना करना पड़ा जो बवत उप्चुनाव से पहले करनल अजे कोठियाल ठाम सकते हैं बीड़ेपी का दामन और ये भी जानकारे की करनल कोठियाल ने सेक्टों समर्क्रों के साथ बीड़ेपी की और जाने का मन बना लिया है और इसे पहले आवारी पार्टिस से इस्तिफाद दिया था बुलेणशहर में ख़डे ट्रक से एक कार टकरावी हास्से में पांच लोगों की मौश की ख़बर सामने जबकि छे लोग घाल है बुलेणशहर से कदारना जा रहे थे कार सबार वुलेंट शेर में ही चलती एंबुलेंस में अचानक से आग लग गई दुलसने से एंबुलेंस च्यालक की मौत की खबर है पोलेंस ने शब को पोस्ट मोटम के लिए भीजा है और वहीं 102 एंबुलेंस पर EMT के पत पर मृतक तना था केदारनाथ मार्क पर अब सेल्फी पॉइंट भी बनेगा ये भी आपको जानकर दे नहीं कि जनरल विपेंद रावत के नाम सेल्फी पॉइंट बनेगा और प्रेटन मंतरी सत्पाल महराज ने इस बात की जानकारी खुट दी है मसूरी में मौसम का पलपल बदल रहा है मिजाज कभी तीज हवाएं तो कभी हो रही है बारिश तीज हवाएं चलने से कई घरों की छट तक उड़ गए बारिबारी शोर बरबारी के काण ही केदारनाथ यात्रा सोन पर्याग में रुप चुकी है रुद्र पर्याग में सरकिल आफिसर प्रमोद चिल्डियाल इस बात की जानकारी दे रहे थे और बयान मिनका साब में आया कि फाटा और साथी गोरी कुण से हलिकोप्टर स्थाई रूप से अब मिलंबित कर दी गई है केदारना जाने वाले पचास साल से जादा उम्र के शरधालों के लिए स्वास जाच अब अनिवार है और हेल्थ चेक अप में फिट पाई जाने के साथ ही अब ये भी जानकारे दी गए है कि केदारना जाने के नुवतित तब होगी